आपका फिर से हमारे चैनल अर्बन पहाडी मिश्टिक पर सौगत है ये धर्ती और दुनिया अपने अंदर कई ऐसे राज छुपाए और समेटे हुए है जिनके बारे में आम इनसान सोच भी नहीं सकता ऐसे राज से जब भी कभी पर्दा उठा है या उठाया जाता है तब हमेशा ही इनसान है खास तोर पर हमारे भारत देश की धर्ती में ही कई ऐसे राज दफन है ऐसा ही एक राज या यू कहें की रहस से पहाडी राचे हिमाचिल प्रदेश के मंडी जिले के जिला मुख्याले से तक्रीबन 60 किलोमेटर दूर रोहांडा नामक्स्थान पर छुपा हुआ है रोहांडा सुंदर घने पहाड़ों के बीच बसा एक स्थान है जहां स्थित कमरू नाग जील अपनी दिव्यदा और आसिमित खजाने के लिए काफी चर्चित है इस जगह के बारे में कई बोरानिक कहानिया प्रचलन में हैं कहा जाता है कि इस जील में बोरानिक काल से ही सोने चांदी और अन्य जवारातों सहीत काफी सारा धन डाला जाता रहा है और अब तक ये सिलसिला जारी है इसी वज़ा से इस छील की गेहराई में इस सोने चांदी और रुपयों ने इखटा होकर खजाने का रूप ले लिया है प्रचलित है कि इस छील में सोना और अन्य रत्म डालने से भक्तों की सारी मन्नते पूरी होती है स्थाने लोगों और मान्यताओं के अनुसार खजाना सिधा पाताल की और जाता है इसकी रक्षा किसी जीवित व्यक्ती द्वारा नहीं बलकि पहाडों में बारिश के देवता के रूप में पूझे जाने वाले बाबा कमरू नाग और उनके सेवकों द्वारा की जाती है इसलिए इस खजाने को निकानने की हिम्मत कोई नहीं करता और अगर किसी ने कोशिश भी की तो उसका विनाश हो गया इसलिए अब कोई भी इनसान खजाना निकानने या इस तरह का कुछ भी करने की हिम्मत नहीं करता कहा जाता है कि यहां चड़ाया गया चड़ावा पताल लोग के माध्यम से सीधे भगवान के चर्णों तक पहुंसता है आशा करता हूँ कि आपको हमारी आज की ये कहानी अच्छी लगी होगी ऐसी ही और डराबनी और मिस्टेरियस कहानिया जानने के लिए हमारे चैनल अर्बन पहाडी मिश्टिक को जरूर सस्क्राइब करें और जादा से जादा जानकारी के लिए हमारे इंस्टाग्राम पेज अर्बन पहाडी मिश्टिक को जरूर फोलो करें धन्यवाद